नमस्कार। हमारी पिछली वीडियो में हमने सीखा अपठित गद्यांश कैसे किया जाता है। आज हम सीखेंगे nibandh lekhan कैसे करते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। nibandh lekhan को अंग्रेजी भाषा में essay writing बोला जाता है। आपके पेपर में अगर nibandh lekhan आता है तो आपको कम से कम चार से पांच टॉपिक दिए जाएंगे, उनमें से आपको कोई भी एक टॉपिक सेलेक्ट करना है और उस पर अपना nibandh लिखना स्टार्ट करना है। अब देखिए बच्चों, आप स्टार्टिंग में ही गलती कर देते हैं। आप जल्दी जल्दी टॉपिक देखते हैं और क्या बोलते हैं, ये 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 नहीं, इस पे मैं कर लूंगा, और फटाफट से लिखना स्टार्ट कर देते हैं और फर्स्ट पैराग्राफ में ही आप अटक जाते हैं। क्यों? क्योंकि आपने टॉपिक्स को ध्यान से सोचा नहीं। तो आप क्या कीजिए, आप तीन से चार मिनट दीजिए, हर टॉपिक को देखिए और समझिए कि आपको सबसे अच्छा किस टॉपिक के बारे में पता है जिसके बारे में आप अच्छा और लंबा लिख सकते हैं। यह सोचने के बाद ही आप अपना nibandh लिखना स्टार्ट कीजिए। किंतु हाँ बच्चों, तीन से चार मिनट से ज़्यादा टाइम मत दीजिएगा क्योंकि हमें पूरा nibandh भी लिखना है और पेपर में इतना टाइम नहीं होता। अब आपने टॉपिक सेलेक्ट कर लिया, अब उसके बाद आपको क्या करना है, आपको अपनी एक स्ट्रॉन्ग, एक अच्छी भूमिका यानी इंट्रोडक्शन बनानी है, क्योंकि अगर आपकी भूमिका स्ट्रांग होगी तो आपका nibandh स्ट्रांग होगा। जैसे हम एक घर बनाते हैं तो घर में हम जब बेस बनाते हैं तो बेस हम हमेशा स्ट्रांग रखते हैं ताकि हमारा घर जो है वह पक्का रहे, मजबूत रहे। इसी तरह आपको nibandh में जो आपका बेस है, आपका बेस यानी आपकी इंट्रोडक्शन जो है वह आपको अच्छी, अट्रैक्टिव, स्ट्रॉन्ग बनानी है ताकि आपका nibandh भी बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे। अब आपको क्या करना है, जैसे मैं हम एक उदाहरण के साथ चलते हैं। हमें इंटरनेट पे समझिए कोई nibandh लिखना है, तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, आप भूमिका शब्द लिखेंगे। भूमिका यानी इंट्रोडक्शन, भूमिका को आप अंडरलाइन करेंगे और उसके बाद आप अपने nibandh की इंटरनेट की भूमिका लिखनी स्टार्ट करेंगे। आपको बहुत अच्छे से सोचना है कि आप इसकी भूमिका को ऐसे कैसे लिखें कि चेक करने वाले को मजा आ जाए और वह पूरा nibandh मजे मजे में अच्छे से पढ़ जाए और आपको अच्छे नंबर दे जाए। अब आप अपनी भूमिका 50 से 60 वर्ड्स में लिखिए, यानी 50 से 60 शब्दों में लिख दीजिए। उसके बाद आप इंटरनेट का महत्व यानी इम्पोर्टेंस लिख सकते हैं कि इंटरनेट का आज के युग में क्या महत्व है। महत्व शब्द लिखिए, इसे अंडरलाइन कीजिए और आप इस पे पैराग्राफ, नेक्स्ट पैराग्राफ लिखिए। अब nibandh में जो हम फर्स्ट पैराग्राफ लिखते हैं, नेक्स्ट पैराग्राफ उससे रिलेटेड यानी क्रमबद्ध में होना चाहिए। इसका मतलब है कि आप फर्स्ट पैराग्राफ की लास्ट लाइन कुछ ऐसे लिखिए कि जो नेक्स्ट पैराग्राफ है आपको उससे थोड़ा सा वह कंटिन्यूशन में लगे, नहीं तो आपका क्या लगेगा कि आपने एक पैराग्राफ में कुछ और लिख दिया, अब अगले में आप कुछ और लिख रहे हो, तो वो आपस में कनेक्शन नहीं बन पाएगा और आपको nibandh में हर पैराग्राफ में कनेक्शन बनाना है।
अब इंटरनेट में आपने महत्व लिख दिया। महत्व लिखने के बाद जब आपने पूरा अनुच्छेद लिखा, पचास से साठ शब्दों में लिखिए, लास्ट लाइन आप कुछ ऐसी लिखिए कि आप तीसरा पैराग्राफ उससे कनेक्ट कर सके। अब तीसरे पैराग्राफ में आप इंटरनेट के लाभ या हानि लिख सकते हैं कि एक पैराग्राफ बना दीजिए इंटरनेट के क्या लाभ होते हैं, एक बना दीजिए इंटरनेट की क्या हानि होती है। इसके बाद आप उपाय शब्द लिखिए और आपको सजेशंस दे सकते हैं और अंत में आप उपसंहार यानी कंक्लूजन लिखेंगे कि आपका पूरा निबंध का एक संक्षिप्त आप वहां पर कंक्लूजन दे देंगे। अब आपको क्या करना है, देखिए हर निबंध में हम महत्व, लाभ, हानि या उपाय नहीं लिख सकते। आपको टॉपिक ऐसा चूज करना है, आप अपनी तरफ से हेडिंग बनाइए और पैराग्राफ्स लिखिए, बस आपको निबंध लिखना आना चाहिए। हर पैराग्राफ को कनेक्शन दीजिए। अब यह हो गया आपका बिना संकेत बिंदु के। अब कुछ निबंध में संकेत बिंदु दिए जाते हैं, यानी पहले से ही दिया जाता है कि आपको इस निबंध में भूमिका लिखनी है, कोई साथ में आपको हेडिंग दे देंगे कि इसका लाभ हानि लिखिए और फिर अंत में आपको दे देंगे उपसंहार लिखिए। तो आपको वह संकेत बिंदु के अकॉर्डिंग ही निबंध लिखना पड़ेगा, उसके अलावा आप कोई और संकेत बिंदु नहीं देंगे। बस अच्छे से सोच समझकर अपना निबंध लिखिए। और एक सजेशन और है कि पेपर के लास्ट में ही nibandh lekhan कीजिए, क्योंकि nibandh lekhan में आपको सोचना है और वह लंबा भी होता है। तो पहले आप अपना पूरा पेपर दे दीजिए, लास्ट का आधा घंटा बचाइए ताकि उसमें आप अपना nibandh lekhan लिख सकें। निबंध लिखिए, आपका निबंध ढाई से तीन सौ शब्दों में हो जाए तो ठीक है। इसलिए मैंने आपको बोला कि हर पैराग्राफ को आप पचास से साठ वर्ड्स में लिखिए ताकि आपका हर पैराग्राफ इक्वल लगे, और पांच पैराग्राफ्स में आप अपना निबंध लिखकर खत्म कीजिए। Best of luck for your exams.